हेलो बच्चों, आज हम वर्क करेंगे मैथ्स में। तो मैथ्स में करेंगे सब्ट्रैक्शन। अब जैसे यहाँ ये टू डॉगी हैं, ठीक है, अब इनमें से एक डॉगी चला जाता है तो हमारे पास कितने डॉगी बचेंगे? वन, ठीक है। तो two minus is equal to one. ऐसे ही यहाँ पर ये देखिए बर्ड्स कितनी है, one two three four five, five हैं। इनमें से थ्री बर्ड्स उड़ जाती हैं तो कितनी बचती हैं? टू, ठीक है। तो ऐसे ही यहाँ पर लिखेंगे one two three four five, यहाँ लिखेंगे फाइव, फिर ये माइनस थ्री कितना हुआ, इज इक्वल टू टू। ऐसे ये देखिए ये है आंट, ये है फोर, तो यहाँ लिखेंगे फोर। फोर में से एक चली जाती है तो कितनी बचती हैं? ये बचती हैं थ्री, ठीक है। तो यहाँ लिखेंगे four minus one is equal to three. ऐसे ही यहाँ पे देखिए फ्लावर है, one two three four five six seven, तो यहाँ लिखेंगे सेवन। अब सेवन में से थ्री फ्लावर्स जो हैं वो तोड़ दिए हैं तो कितने बचे? वन टू थ्री फोर, ठीक है। Seven minus three is equal to four. ऐसे यहाँ पर देखिए ये ट्री है, ट्री पर एप्पल, एप्पल है वन टू थ्री, यहाँ लिखेंगे थ्री, ठीक है। तो उसमें से टू एप्पल जो हैं वो टूट गए हैं पेड़ पे से, तो कितने बचे? वन, ठीक है। ये होता है सब्ट्रैक्शन। आपको ये नोटबुक में करना है। सबसे पहले डेट मेंशन करेंगे, आज है seven November year twenty, topic subtraction. तो जैसे ये टू है, इसमें से आपको वन माइनस करना है, तो आप लाइन ड्रॉ करके भी कर सकते हैं। जैसे टू है तो यहाँ पे टू लाइन ड्रॉ करेंगे, वन टू, इसमें से आपको ये वन जो है, यहाँ पर ये वन है तो आपको एक लाइन कट करनी है वन, तो अब बची है ये वन, तो यहाँ पर आएगा वन। नेक्स्ट देखिए ये है थ्री, तो कितनी लाइन ड्रॉ करेंगे? वन टू थ्री, इसमें से माइनस वन होना है, तो हम ये वन है तो यहाँ पर एक वन लाइन कट कर देंगे, तो कितनी रहेगी? वन टू, तो यहाँ आएगा जो लाइन बिना कटी हुई है इसका मतलब वही आंसर है, ओके। और ये है फोर, तो यहाँ पर वन टू थ्री फोर, इसमें से माइनस करना है टू, तो इसका मतलब टू लाइन हम कट कर देंगे, तो जो बिना कटी हुई बची है वो कितनी है? वन टू, तो यहाँ आएगा टू, ठीक है। ऐसे ही आपको ये सारी कंप्लीट करनी है। मैं आपको पिक्चर सेंड कर दूँगी, आप उसको वर्क को करिए और फिर मेरे पास सेंड करिए।
ये नेक्स्ट है, यहाँ पर डेट मेंशन करनी है, टॉपिक है वन टू हंड्रेड तक काउंटिंग। ये ऑलमोस्ट सभी बच्चों को आता है, आती है काउंटिंग। तो आपको यहाँ पर काउंटिंग लिखनी है वन से लेके हंड्रेड तक। Okay, thank you.